बच्चों, welcome to my channel Study Hard. आज हम लोग करने जा रहे हैं Class 7 Maths का Chapter 1 Integers के प्रॉपर्टीज़। ठीक है, तो मैं बिल्कुल ही इजी तरीके से सिखाऊंगी आप लोग को। अगर आप लोग ये फुल वीडियो देखोगे तो आप लोग को Properties of Integers में किसी भी तरह का कोई भी डाउट नहीं रहेगा। ठीक है, तो आशा करती हूँ आप लोग ये वीडियो फुल देखोगे। और मेरा चैनल बहुत ही न्यू है, तो मैं आशा करती हूँ कि आप लोग सभी मेरा चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, जो जो भी बच्चे देख रहे हैं, और इससे थोड़ा भी आपको हेल्प मिला हो तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा, ताकि मुझे और भी मोटिवेशन मिले और भी वीडियोस बनाने के लिए। ठीक है, तो हम लोग चैनल स्टार्ट करते हैं। तो Properties of Integers, Integers के प्रॉपर्टीज़, मेनली प्रॉपर्टीज़ कितने होते हैं आप लोग को ये समझना चाहिए। प्रॉपर्टीज़ हमको हमारे मेनली छः ही होते हैं। ठीक है, Closure प्रॉपर्टी होता है, कम्यूटेटिव होता है, फिर एसोसिएटिव हो गया तीसरा, फिर फोर्थ हो गया आपका Distributive प्रॉपर्टी होता है, फिर एक Additive Identity होता है, और एक दूसरा Multiplicative Identity होता है। ठीक है, बस छः ही होते हैं। तो स्टार्ट करते हैं Closure प्रॉपर्टी से। देखो, Closure प्रॉपर्टी में मतलब क्या होता है, बहुत ही इजी है, इसमें इतना कुछ समझने के लिए है ही नहीं, बस नाम दे दिया Closure प्रॉपर्टीज, तो इससे आप लोग घबराना नहीं कि क्या होता है Closure प्रॉपर्टी। Closure प्रॉपर्टी का मतलब यही है कि अगर आप किसी दो Integers को प्लस करोगे तो आपका आंसर जो है ना वो भी एक इंटीजर ही आएगा। ऑब्वियस बात है, चाहे आप किसी भी दो नंबर को प्लस करोगे तो इंटीजर ही तो आएगा ना, चाहे वो एडिशन वाले, चाहे वो पॉजिटिव Integers हो या फिर नेगेटिव Integers हो। सपोज़ हमने ये एक एग्जांपल लिया है, जैसे कि सेवन प्लस थ्री करने से हमारा टेन आ रहा है, है कि नहीं। टेन क्या है, एक इंटीजर है। इंटीजर क्या होता है वैसे, कोई भी नंबर, चाहे वो पॉजिटिव हो या फिर नेगेटिव हो, है ना, या फिर देखो चाहे वो पॉजिटिव हो नेगेटिव हो या फिर जीरो ही क्यों ना हो, ठीक है, कोई भी नंबर या तो पॉजिटिव हो सकता है, नेगेटिव हो या फिर जीरो, इन सबको Integers कहा जाता है। तो इसी तरह से आपका, तो यहाँ पे देखो इन दो नंबर्स को प्लस करने से टेन आ रहा है, है ना, माइनस टेन प्लस थ्री, ये टेन माइनस टेन क्या है, एक नेगेटिव इंटीजर है। अगर हम लोग उसमें एक पॉजिटिव नंबर को प्लस करें तो जब दो नंबर्स आपस में एक नेगेटिव होता है और दूसरा पॉजिटिव होता है तो इन दोनों के बीच में हमेशा माइनस ही करते हैं हम लोग। ठीक है, तो टेन में से थ्री चला जाएगा सेवन, और साइन किसका बैठेगा बच्चों, जो साइन, जो नंबर आपका दिखने में बड़ा होगा, वैसे वैल्यू माइनस टेन का थ्री से कम है, मगर जो दिखने में बड़ा होगा ना उसका साइन बैठता है, तो इस यहाँ पे बैठेगा आपका माइनस सेवन। ठीक है, माइनस साइन बैठेगा, और सेवन तो माइनस किया था तो आया था। फिर ये जैसे कि देखो ट्वेंटी सिक्स एक पॉजिटिव इंटीजर है, उसमें हम लोग प्लस कर रहे हैं किसको, एक नेगेटिव इंटीजर को, माइनस ट्वेंटी सिक्स को, मगर ये, ये ब्रैकेट है ना, तो इसे हमें खोलना पड़ेगा। तो ब्रैकेट कैसे खुलेगा, ब्रैकेट का मतलब क्या होता है, पिछले वीडियो में आप लोग को सिखाया था, ब्रैकेट का मतलब होता है मल्टीप्लाई, प्लस माइनस, यहाँ पे माइनस हो जाएगा। ठीक है, अगर हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं एक पॉजिटिव को नेगेटिव के साथ तो हमेशा हमारा आंसर नेगेटिव ही आएगा। ठीक है, तो फिर देखो 26 प्लस माइनस माइनस हो गया, 26 और 26 में से जाने से कितना आएगा, जीरो आएगा। तो जीरो क्या है, एक ये जीरो भी तो एक इंटीजर ही है ना। तो इसी तरह से सपोज ये एग्जांपल ले लो, 11 में से हम लोग प्लस कर रहे हैं 11 जो कि एक नेगेटिव है, यहाँ पे भी प्लस माइनस माइनस हो गया ब्रैकेट खुलने से, फिर ये 11 हो गया, 11 में से 11 जाएगा जीरो हो गया। तो ये सारे क्या है, जितने भी आंसर्स हमारे आए ये सारे Integers ही है ना। एडिशन, जब हम लोग क्लोजर प्रॉपर्टी अंडर एडिशन का मतलब तो सिंपली आप ये कह सकते हो कि जब हम लोग किसी दो Integers को प्लस करेंगे, चाहे वो पॉजिटिव पॉजिटिव Integers ही क्यों ना हो, नेगेटिव नेगेटिव Integers ही क्यों ना हो, तो हमें एक इंटीजर ही मिलेगा आंसर में। तो इसी को कहते हैं क्लोजर अंडर एडिशन, ठीक है। ऐसा नहीं है कि दो Integers को प्लस करेंगे तो हमारा फ्रैक्शन आ जाएगा, है कि नहीं, पॉइंट में आंसर आएगा, डेसिमल्स में आएगा, ऐसा तो नहीं है। हमेशा हमें एक इंटीजर ही मिलेगा। तो इसी को कहते हैं क्लोजर अंडर एडिशन, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्लोजर प्रॉपर्टी अंडर सब्ट्रैक्शन क्या होता है। सेम बात है, ऊपर हम लोगों ने सारा एडिशन किया था तो यहाँ पे सारा सब्ट्रैक्शन हो जाएगा, ठीक है। माइनस करेंगे फाइव माइनस, यहाँ क्लोजर प्रॉपर्टी अंडर सब्ट्रैक्शन का मतलब होता है किसी दो Integers को अगर हम लोग एक दूसरे से माइनस करते हैं ना तो हमारा आंसर ना यही आएगा, इंटीजर ही आएगा। ऑब्वियस बात है, यहाँ भी हमारा कोई फ्रैक्शन या तो डेसिमल नहीं आएगा। फाइव माइनस थ्री हमारा टू आएगा, टू क्या है, एक इंटीजर है। देखो माइनस टेन में से हम माइनस करेंगे किसे, माइनस टू को। तो ये देखो माइनस माइनस जब हम लोग ब्रैकेट खोलेंगे, ब्रैकेट का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लाई, माइनस माइनस हमेशा प्लस हो जाता है और ये टू, तो अब ये हमारा सिंपल फॉर्म में आ गया। देखो यहाँ पे ये एक नेगेटिव नंबर है और ये एक पॉजिटिव नंबर है। जब नेगेटिव और पॉजिटिव नंबर होता है तो मैंने क्या सिखाया था आप लोग को, हमेशा इनके बीच में माइनस ही होगा। अपोजिट साइंस अगर हो और ब्रैकेट्स कुछ भी नहीं हो तो उनके बीच में हमेशा माइनस होगा। दो टेन में से टू जाएगा, एट आ गया, और साइन किसका बैठेगा बच्चों, जो कि आपका दिखने में नंबर बड़ा है, टेन बड़ा है ना, तो टेन का क्या साइन है, माइनस, तो यहाँ पे साइन माइनस बैठेगा। तो इस तरह से जो भी हमारे आंसर्स आए, टू आया, माइनस एट आया, ये दोनों क्या है, ये सारे Integers ही है। तो क्लोजर प्रॉपर्टी अंडर सब्ट्रैक्शन का मतलब ये होता है कि जब हम दो Integers को आप माइनस करेंगे तो हमारा एक आंसर जो आता है ना वो भी एक इंटीजर ही होगा। तो भी सेम है, बस एडिशन था ऊपर वाले में, नीचे बस सब्ट्रैक्शन है। Closure property under multiplication next देखते हैं, इसमें क्या होता है, जब दो Integers को हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर जो है ना तो भी इंटीजर ही आएगा। ऑब्वियस बात है, जैसे कि सपोज हम लोग लेते हैं two into four, two four जा होगा आपका एट, एट भी एक Integers है। Minus two into four, minus two जो है एक नेगेटिव इंटीजर है और फोर जो है एक पॉजिटिव इंटीजर है। इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, माइनस और ये प्लस था ना, प्लस माइनस प्लस, यहाँ पे माइनस आया, टू फोर जा एट, ठीक है। माइनस एट क्या है, ये भी एक इंटीजर है।
फिर देखो माइनस टू को हम लोग इंटू करें किसके साथ, माइनस फोर के साथ, दोनों ही माइनस है। जब दोनों माइनस होंगे तो हमारा यहाँ पे प्लस में आंसर आएगा, टू फोर या एट, अब साइन मगर हमारा प्लस हो जाएगा। तो प्लस एट क्या है, ये भी एक इंटीजर है। तो क्लोजर प्रॉपर्टी अंडर मल्टीप्लिकेशन का मतलब ये होता है कि जब हम किसी दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करेंगे, चाहे वो पॉजिटिव हो और नेगेटिव हो, तो हमें एक इंटीजर ही मिलेगा, ठीक है। तो इसलिए हम लोग यहाँ कह सकते हैं कि integers are closed under multiplication. तो आप लोग बच्चों ये ध्यान देना कि क्लोजर प्रॉपर्टी जो है ना, ओनली एडिशन, सब्ट्रैक्शन और मल्टीप्लिकेशन में सेटिस्फाइड करता है, मतलब रू, मतलब रूल में आता है, ठीक है, मतलब इक्वल होता है, आंसर हमें मिलता है, मगर डिवीजन जो मैं अभी आपको समझाऊंगी उसमें नहीं मिलता है, ठीक है। क्लोजर प्रॉपर्टी अंडर डिवीजन जो अभी मैं समझाऊंगी, मतलब क्लोजर प्रॉपर्टी अंडर डिवीजन आप कह सकते हो कि होता ही नहीं है, ठीक है। क्लोजर प्रॉपर्टी अंडर एडिशन होता है, सब्ट्रैक्शन होता है और मल्टीप्लिकेशन होता है। ये आप लोग अच्छे से लर्न कर लो। थोड़ा सा मैं यहाँ पे ये समझाना चाहती हूँ कि आप लोग कैसे, मतलब थोड़ा सा बच्चों को कन्फ्यूजन हो जाता है कि मल्टीप्लिकेशन करते वक्त, ब्रैकेट खुलते वक्त साइन कैसे हम लोग लिखेंगे। सपोज़ जब हम लोग किसी दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करते हैं कि दोनों ही नेगेटिव है, तो हमारा आंसर जो है ना वो पॉजिटिव में आएगा, ये आप लोग याद कर लो। जब किसी दो नंबर्स को हम लोग इंटू करते हैं जो कि दोनों ही पॉजिटिव है, तो भी हमारा आंसर प्लस में ही आएगा, ठीक है। और सपोज़ कि एक नंबर नेगेटिव है और दूसरा नंबर पॉजिटिव है, तो हमारा आंसर माइनस में आएगा। जब हम लोग मल्टीप्लाई कर रहे हैं, आप लोग इसे ध्यान दो, ये एडिशन और सब्ट्रैक्शन नहीं है, बीच में मल्टीप्लिकेशन है। मल्टीप्लिकेशन की जगह आपको Integers में ब्रैकेट भी देखने को मिलते हैं। जब हम लोग ब्रैकेट ओपन करते हैं तो यही तो करते हैं, माइनस माइनस प्लस हो जाता है, प्लस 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 होता है, माइनस प्लस माइनस होता है। और सपोज पहला वाला पॉजिटिव है, दूसरा वाला नेगेटिव है, तो हमारा आंसर तो भी नेगेटिव में आएगा। इन सब का एक एग्जाम्पल दे देती हूँ आप लोग को, जैसे कि और भी क्लियर हो जाए। सपोज दो माइनस नंबर्स है ना, तो ऐसे दिए रहेंगे आपके एग्जाम में, ऐसे ऐसे, तो इसका आंसर क्या होगा, टू टू जा फोर, और आंसर हमारा क्या होगा, ये प्लस फोर होगा बच्चों, ठीक है। आप लोग याद रखना। सपोज यहाँ पे नॉर्मल है, ये भी प्लस है और ये भी आपका प्लस है, दोनों ही प्लस है, टू टू जा क्या होगा, नॉर्मल फोर होगा, ये भी पॉजिटिव ही होगा, कोई नेगेटिव इंटीजर नहीं है, ठीक है। तो हम लोग बचपन से करते आ रहे हो। फिर देखो एक नेगेटिव है, दूसरा पॉजिटिव है, सपोज ये वाला नेगेटिव है, सपोज माइनस थ्री है और ये दूसरा वाला पॉजिटिव है, थ्री टू जा क्या होगा यहाँ पर सिक्स, मगर साइन किसका बैठेगा, इस माइनस माइनस प्लस क्या होता है माइनस, यहाँ पे आप लोग को सिखाया था ना, माइनस प्लस माइनस आता है, यहाँ पे माइनस लिखेंगे। सपोज यहाँ पे फाइव है, फाइव जो है एक पॉजिटिव इंटीजर है, और फिर यहाँ पे आपका थ्री है जो कि नेगेटिव है, फाइव थ्री जा क्या होगा, फिफ्टीन पहले आप लिख लोगे, फिर साइन देखो प्लस माइनस माइनस होगा, ठीक है। तो ये जो है ना, ये इतना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोग को इंटीजर सीखने के लिए, ठीक है। तो आप लोग इसको अच्छे से लर्न कर लेना इस पार्ट को, इतना पार्ट सीख लोगे तो आप लोग के लिए इंटीजर्स बहुत ही ज़्यादा ईजी हो जाएगा, ठीक है। फिर आगे हम लोग देखते हैं क्लोजर प्रॉपर्टी अंडर डिवीजन क्या होता है और वो क्यों नहीं होता है, ये मैं आप लोग को समझा देती हूँ। तो देखो डिवीजन ऑफ इंटीजर्स, तो डिवीजन ऑफ यहाँ पे इंटीजर्स से हम लोग क्या सीखेंगे, देखो सपोज माइनस ट्वेल्व को टू से हमें डिवाइड करना है, माइनस ट्वेल्व एक नेगेटिव इंटीजर है और टू एक पॉजिटिव है, तो हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं ना, माइनस ट्वेल्व बाई टू, और यहाँ पे हम लोग कैंसिलेशन कर देंगे, टू वन जा टू, यहाँ पे टू सिक्स जा ट्वेल्व, इसका माइनस यहाँ पे आ जाएगा तो मतलब माइनस सिक्स। ये तो एक इंटीजर आ रहा है मगर हर केस में नहीं आता है, इसीलिए क्लोजर प्रॉपर्टी अंडर इंटीजर्स को सपोर्ट नहीं करता है, ठीक है। डिवीजन नहीं, सॉरी क्लोजर नहीं, डिवीजन ऑफ इंटीजर्स को क्लोजर प्रॉपर्टी सपोर्ट नहीं करता है। जैसे कि देखो माइनस ट्वेंटी को हम लोग डिवाइड करेंगे किससे, माइनस टू से, तो यहाँ पे भी देखो minus twenty by minus two लिख सकते हैं हम लोग, ये तो कैंसिल हो जाएगा, माइनस माइनस कैंसिल हो जाता है। डिवीजन में भी मल्टीप्लिकेशन वाला ही फॉर्मूला आता है, जैसे कि वहाँ पे माइनस को हम लोग इंटू करते थे माइनस के साथ, माइनस माइनस प्लस हो जाता है, तो यहाँ पे भी माइनस माइनस कट के प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो बच गया ट्वेंटी बाई टू, यहाँ पे टू वन जा टू होगा, यहाँ पे टू टेन जा ट्वेंटी, तो हमारा आंसर टेन बाई वन आ गया। इसका मतलब क्या, नीचे का वन का वैल्यू नहीं है, इसका मतलब ये टेन, टेन हमारा आंसर है। तो टेन भी तो एक इंटीजर है, यहाँ भी क्लोजर प्रॉपर्टी सपोर्ट कर रहा है। हाँ, फिर यहाँ देखो zero divided by four, zero divided by four को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, जीरो को मतलब फोर से डिवाइड कर रहे हैं, फोर कितना ज़ा जीरो होगा, फोर जीरो ज़ा जीरो, तो यहाँ पे आंसर हमारा क्या आएगा, जीरो। तो ये तो डिवाइड हो गया मतलब, है कि नहीं, तो यहाँ पे भी जीरो आ रहा है आंसर हमारा, है कि नहीं। तो जीरो क्या है कि इंटीजर है, इसे भी सपोर्ट कर रहा है। मगर देखो कभी कभी क्या होता है, हम लोग अगर इसको उल्टा कर दें, फोर को हम लोग डिवाइड डिवाइड करें जीरो से, ठीक है, फोर को डिवाइड करें सपोज जीरो से, जीरो का ना कोई ऐसा, जीरो का ना कोई मल्टीप्लिकेशन ऐसा नहीं होता, जीरो वन ज़ा जीरो ऐसा नहीं होता है, ठीक है। जी इसका ना, इसलिए हमेशा अगर आप डिवाइड करोगे फोर को जीरो के साथ, है ना, जीरो को अगर फोर को जीरो से डिवाइड करोगे तो हमेशा आपका आंसर नॉट डिफाइंड आएगा, ठीक है। इसको कभी भी आपका बुक का लास्ट में देख लेना, ये दिया होगा कि किसी भी नंबर को अगर हम लोग जीरो से डिवाइड करते हैं तो नॉट डिफाइंड आता है, इसका कोई प्रॉपर आंसर नहीं आता है। अगर यहाँ पे कोई प्रॉपर आंसर आ रहा होता ना तो हमारा क्लोजर प्रॉपर्टी डिवीजन को सेटिस्फाई करता। और कभी तो ऐसा भी हो सकता है कि हमारा आंसर डेसिमल में आ जाए। सपोज़ यहाँ पे मैं देती हूँ आपका और एक एग्जांपल, सपोज़ यहाँ पे दे देते twenty five divided by two, suppose ये सपोज माइनस था, ठीक है, ये कभी इससे डिवाइड जाएगा क्या, नहीं जाएगा। ट्वेंटी फाइव को हम टू से डिवाइड करेंगे तो हमारा डेसिमल में आंसर आएगा, है कि नहीं। तो इसके कारण क्या होगा कि डेसिमल में आंसर हमारा नहीं आ सकता। हमारा आंसर जो है ना ओनली Integers में आना पड़ेगा, तभी हम लोग कह सकते हैं कि क्लोजर प्रॉपर्टी इस, इस डिवीजन को सेटिस्फाइड कर रहा है, रूल के मुताबिक है मतलब। तो यहाँ पे हमारा आंसर कभी सपोज यहाँ पे एक में तो दिखाया है कि टू डिवाइडेड बाय ज़ीरो हमारा नॉट डिफाइंड आएगा, किसी भी नंबर को ज़ीरो से डिफाइन करेंगे तो नॉट डिफाइंड आएगा, डिवाइड करेंगे तो नॉट डिफाइंड आएगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, तो इसे आप लोग लर्न कर लो। किसी भी नंबर को जीरो से डिवाइड करेंगे तो हमेशा नॉट डिफाइंड ही आता है, ठीक है। और कभी-कभी हमारा डेसिमल्स में भी आ सकता है, तो इसके लिए क्या है कि हम लोग कह सकते हैं कि क्लोजर प्रॉपर्टी डिवीजन में काम नहीं करता है, ठीक है। तो क्लोजर प्रॉपर्टी आशा करती हूँ आप लोग को समझ में आ गया है। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। ये बहुत ही ईजी प्रॉपर्टी है बच्चों, आप लोग अच्छे से ध्यान से देखो, समझ में आ जाएगा। देखो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी अंडर एडिशन का मतलब क्या होता है, देखो जैसे क्लोजर प्रॉपर्टी अंडर एडिशन था तो यहाँ पे भी सेम है, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी अंडर एडिशन सबसे पहले होगा। तो सपोज यहाँ पे कहते हैं कि a plus b equals to b plus a. Suppose हम लोग ए किसी नंबर को ले लेते हैं टू और बी ले लिया थ्री को, क्या ये बराबर होगा? अगर मैं इसी को उल्टा करके लिखूँ बी प्लस ए कर दूँ, देखो यहाँ पे ए प्लस बी, यहाँ पे टू प्लस थ्री फाइव आया, तो बी प्लस ए, बी का वैल्यू यहाँ पे कितना था थ्री और यहाँ पे ए का वैल्यू क्या है टू, थ्री प्लस टू कितना हो गया फाइव। तो दोनों का अगर मैं उलट पुलट करके लिखूँ तो हमारा प्लस करने से आंसर सेम ही आता है, है कि नहीं, इक्वल ही है। तो इसीलिए हम लोग कह सकते हैं कि कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी अंडर एडिशन जो है ना, ये मतलब सेटिस्फाइड है, ये रूल मतलब सही है, ठीक है, इक्वल आता है हमारा आंसर। तो हम लोग कहते हैं कि addition is commutative for integers, ये ट्रू और फॉल्स में आ सकता है, आप लोग याद रखना। क्लोजर प्रॉपर्टी क्या था, क्लोजर प्रॉपर्टी हमारा किस में ट्रू होता है, ओनली एडिशन, सब्ट्रैक्शन और मल्टीप्लिकेशन में, डिवीजन में क्लोजर प्रॉपर्टी काम नहीं करता है। और अभी तक हमने सीखा कि कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी एडिशन में काम करता है, ठीक है, सब्ट्रैक्शन में उसी तरह से काम नहीं करता है। सपोज़ हम लोग एक एग्जांपल ले लेते हैं सब्ट्रैक्शन के लिए, जैसे कि सब्ट्रैक्शन के लिए हम लोग क्या एग्जांपल ले सकते हैं। सपोज़ अगर मैं दो नंबर्स लेती हूँ, एक, एक लेती हूँ, सपोज़ ए मैं यहाँ पे ले रही हूँ, ए की जगह मैं ले लेती हूँ फाइव और बी की जगह मैं ले लेती हूँ टू। फाइव माइनस टू कितना होगा, फाइव माइनस टू कितना होगा, थ्री होगा, है कि नहीं। और बी का मतलब क्या था मेरा टू था, यहाँ पे टू दूंगी यहाँ पे, और माइनस का साइन, और ए कितना था फाइव, क्या टू में से फाइव माइनस होके थ्री आएगा मेरा, ऑब्वियसली नहीं आएगा। ये एक पॉजिटिव इंटीजर है, नेगेटिव है, इन दोनों का आपस में क्या करेंगे, माइनस करेंगे। फाइव में से टू जाएगा थ्री, मगर देखो साइन किसका बैठेगा, यहाँ माइनस का साइन बैठेगा, क्योंकि फाइव के आगे माइनस का साइन है। जो दिखने में नंबर बड़ा है ना उसके आगे जो साइन लगता है वो यहाँ पे बैठता है। तो ये दोनों तो अनइक्वल हो गए, three is not equal to minus three, तो इसीलिए इसका मतलब कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी जो है ना वो सब्ट्रैक्शन में काम नहीं करता है। तो आप लोग कह सकते हैं कि integers are not commutative under subtraction. तो फिर आगे चलते हैं, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी अंडर मल्टीप्लिकेशन देखते हैं।
Commutative property under multiplication, commutative property under multiplication भी बहुत ईजी है। सपोज ए हम लोग कोई नंबर लेते हैं, सपोज फाइव, इसको हम लोग मल्टीप्लाई कर रहे हैं, सपोज बी नंबर लेते हैं टू, फाइव टू जा क्या होगा हमारा आंसर टेन आएगा। तो बी हमने कितना लिया था यहाँ पे देखो बच्चों टू है ना, तो बी के नीचे हम लोग यहाँ टू लिखेंगे, इंटू ए क्या था हमारा फाइव लिया था हमने, टू फाइव जा क्या होगा टेन, तो ten is equals to ten है ना, दोनों सेम आ रहा है। हम लोग नेगेटिव भी कोई नंबर भी ले सकते हैं, सपोज ए हमने लिया माइनस थ्री और सपोज हमने बी ले लिया आपका माइनस सिक्स, ठीक है। तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करने से क्या आएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, सिक्स थ्री जा एटीन। तो कॉम्यूटेटिव में क्या होता है उल्टा कर देते हैं, बी इंटू ए लिखेंगे, बी इंटू ए कितना आ जाएगा हमारा, बी क्या था बताओ, बी था माइनस सिक्स और ए कितना था हमारा माइनस थ्री, सिक्स थ्री जा क्या होगा एटीन, माइनस माइनस प्लस, तो यहाँ पे भी दोनों का प्लस एटीन प्लस एटीन आ रहा है। तो इसका मतलब हम लोग कह सकते हैं कि integers are commutative under multiplication, इन मतलब कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी जो है ना वो मल्टीप्लिकेशन में काम करता है और एडिशन में भी काम करता है कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, और सब्ट्रैक्शन में नहीं करता है। और देखते हैं कि कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी डिवीजन में काम करता है कि नहीं। तो डिवीजन में नहीं करेगा बच्चों, जैसे कि हम लोग देख लेते हैं एग्जाम्पल, सपोज ए हमने लिया टेन डिवाइडेड बाई बी हमने ले लिया टू, ठीक है। टेन डिवाइडेड बाई टू कितना होगा, ten divided by two, two five जा टेन होगा, है कि नहीं, फाइव हमारा आंसर होगा। ए हमने कितना लिया था टेन, बी लिया है टू, तो बी यहाँ पे हम लोग टू लिखेंगे और डिवाइडेड बाई यहाँ पे ए टेन। अगर हम लोग सपोज टू को टेन से ऐसे डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा हमारा आंसर, ऐसे अगर हम लोग करते हैं टू बाई टेन, टू वन जा टू, टू फाइव जा टेन, यहाँ तो हमारा आंसर वन बाई फाइव आ रहा है। तो यहाँ पे क्या आ रहा है, दोनों डिफरेंट है, फाइव क्या वन बाई फाइव के बराबर होगा क्या, नहीं होगा। तो इसके लिए हम लोग क्या कहेंगे कि कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी जो है ना वो डिवीजन में काम नहीं करता है। तो अभी तक आपने क्या सीखा, Closure प्रॉपर्टी जो है वो एडिशन, सब्ट्रैक्शन और मल्टीप्लिकेशन में काम करता है, डिवीजन में नहीं। कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी किस में किसमें काम करता है, ये काम करता है एडिशन में और मल्टीप्लिकेशन में काम करता है, सब्ट्रैक्शन और डिवीजन में नहीं करता है। आशा करती हूँ आप लोग को ये दोनों प्रॉपर्टीज़ अच्छे से समझ में आ गए होंगे। तो आप लोग स्टार्ट करते हैं Associative property of Integers के बारे में। एसोसिएटिव प्रॉपर्टीज़ में क्या होता है बच्चों, तीन, अ, मतलब तीन नंबर्स होते हैं। अभी तक आपने जो भी कंपैरिजन किए थे उन सब में दो नंबर्स थे, यहाँ पे तीन नंबर्स लेने होंगे, बस यही डिफरेंस है और कुछ नहीं। तो जैसे कि हमने ए ले लिया सपोज वन ले लिया, सपोज बी के जगह हमने टू ले लिया, सी हमने थ्री ले लिया। तो हमने क्या सीखा था कि आप लोगों ने क्लास सिक्स में सीखा होगा ना कि पहले सबसे पहले ब्रैकेट का काम करते हैं। देखो one plus three plus two bracket का काम करेंगे तो कितना आएगा, थ्री प्लस टू फाइव और वन प्लस फाइव कितना आ जाएगा सिक्स, है कि नहीं। तो उसके बाद यहाँ पे हमारा आंसर सेम आ रहा है कि नहीं, ब्रैकेट एक बार हमें इधर बिठाना है और ब्रैकेट एक बार हमें इधर बिठाना है, इसी को एसोसिएटिव प्रॉपर्टी कहते हैं। तो यहाँ पे भी ए का वैल्यू कितना था वन, बी का वैल्यू था टू, इनमें हम ब्रैकेट बिठाएंगे और सी हमारा इस बार खुला रहेगा बाहर।
वन प्लस टू कितना होगा, थ्री, और ये वाला प्लस यहाँ बिठा के ये वाला थ्री यहाँ, थ्री प्लस थ्री सिक्स। देखो इन दोनों में भी इन दोनों का वैल्यू सेम ही आया है, ठीक है। तो इसका मतलब अगर हम लोग ब्रैकेट को आगे पीछे भी कर दे एडिशन में तो हमारा आंसर ना सेम ही आता है। तो इसी को कहते हैं एसोसिएटिव प्रॉपर्टी अंडर एडिशन। इसका मतलब कि integers are associative under addition, मतलब एसोसिएटिव प्रॉपर्टी जो है ना वो एडिशन में काम करता है। फिर आगे सीखते हैं एसोसिएटिव प्रॉपर्टी अंडर सब्ट्रैक्शन के बारे में। तो associative property of under subtraction में आप देख ही रहे हो कि ये इक्वल नहीं होगा। तो सपोज़ हम लोग कोई एग्जांपल लेके इसे समझ लेते हैं। जैसे कि सपोज़ ए हम लोग ले लेते हैं बच्चों, सपोज़ ए में ले लेती हूँ एट, ठीक है, माइनस का साइन देंगे, बी हमने ले लिया सपोज़ सेवन, ये मतलब ब्रैकेट पे डालना है आपको, ठीक है। और उसके बाद माइनस सी मान लो हम लोग ले लेते हैं सिक्स, ठीक है। तो इसके बाद देखो यहाँ पे नॉट इक्वल साइन बिठा देते, ए क्या था हमारा एट था, ये माइनस यहाँ पे दिया, ब्रैकेट हम बस इस बार पीछे वाले में ब्रैकेट डाल देंगे, सेवन माइनस सिक्स, ठीक है। लिखना दोनों में सेम ही है, eight minus seven minus six, बस यहाँ ब्रैकेट डालेंगे, यहाँ भी देखो सेम ही है, eight minus seven minus six, और इसमें ब्रैकेट पीछे वाले में पड़ेगा। तो इसको सॉल्व करते देखते इक्वल आएगा कि नहीं। एट माइनस सेवन कितना होगा आपका, वन होगा, माइनस सिक्स, देखो यहाँ पे भी देखो वन जो है हमारा पॉजिटिव इंटीजर है और सिक्स जो है माइनस है, तो हमेशा नेगेटिव और पॉजिटिव होने से आपस में क्या करेंगे हम लोग, माइनस करेंगे। तो सिक्स में से वन जाएगा, आपका आएगा फाइव, और साइन किसका बैठेगा, जो नंबर दिखने में बड़ा है, सिक्स, सिक्स बड़ा है ना, सिक्स के आगे कौन सा साइन है, माइनस है, तो यहाँ पे माइनस बैठेगा। यहाँ पे देखो इसको सॉल्व करते हैं, ये एट एज इट इज़ लिखेंगे, पहले ब्रैकेट का काम करेंगे, माइनस भी एज इट इज़ लिखेंगे। सेवन माइनस सिक्स क्या होगा आपका, सेवन माइनस सिक्स होगा वन, और यहाँ पे तो सिंपल हो गया, एट पॉजिटिव है और वन नेगेटिव है क्योंकि इसके साइन में आगे में वन है, तो इन दोनों में भी हम माइनस करेंगे, एट में से वन जाएगा आपका बैठेगा, आपका आ जाएगा सेवन, और यहाँ पे तो सिंपल है, एट का साइन क्या था, प्लस है, तो ये भी प्लस ही रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो दोनों का मतलब आंसर जो है ना अलग आया है, तो हम लोग कह सकते हैं कि एसोसिएटिव प्रॉपर्टी जो है ना वो सब्ट्रैक्शन के अंडर में काम नहीं करता है, मतलब integers are not associative under subtraction. अब नेक्स्ट देखते हैं एसोसिएटिव प्रॉपर्टी अंडर मल्टीप्लिकेशन के बारे में, तो ये इक्वल होता है बच्चों। तो आप लोग इस तरह से करना, सपोज़ यहाँ पे वन टू थ्री ही ले लेते हैं, वन टू इंटू थ्री, यहाँ पे one into two into three, बस ब्रैकेट आगे पीछे करना है, इसमें ब्रैकेट आगे वाला मैं लगा देती हूँ। देखो पहले ब्रैकेट का काम करेंगे, वन इंटू टू थ्री जा क्या होगा सिक्स, और वन सिक्स जा क्या होगा, इसका आंसर हमारा सिक्स आ रहा है। यहाँ भी देखो पहले ब्रैकेट का काम करेंगे, वन टू जा क्या होगा टू, और ये इंटू थ्री, सी सी का वैल्यू हमने थ्री लिया था क्योंकि टू थ्री जा सिक्स, दोनों ही इक्वल आ रहे हैं। इसका मतलब क्या है, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी अंडर मल्टीप्लिकेशन जो है ना वो ठीक है, मतलब मल्टीप्लिकेशन में एसोसिएटिव प्रॉपर्टी जो है काम करता है। और इसी तरह से डिवीजन का देख लेते हैं, डिवीजन में जो है ना वो एसोसिएटिव प्रॉपर्टी जो है वो काम नहीं करता है, ठीक है। जैसे कि सपोज़ हम एक नंबर ले लेते हैं। सपोज़ ए का वैल्यू हम ले लेते हैं सिक्सटीन। सपोज़ ए का वैल्यू हम यहाँ पे बता देते हैं, ए का वैल्यू हम ले रहे हैं सिक्सटीन और बी का वैल्यू हम लेंगे फोर और सी का वैल्यू लेंगे हम जैसे कि सपोज़ टू ले लेते हैं। तो इस पर पुट करते हैं हम लोग अपना ए का वैल्यू सिक्सटीन था ना, तो सिक्सटीन लेते हैं डिवाइडेड बाय, ये बस आप लोग को समझाने के लिए है, ठीक है। ये डिवाइड का साइन यहाँ, ये वाला डिवाइड का साइन यहाँ, ब्रैकेट बी कितना हमने लिया था फोर, फिर डिवाइडेड बाय सी कितना लिया था टू, ठीक है। पहले इसको सॉल्व कर ही लेते हैं साथ में। सिक्सटीन पहले ब्रैकेट का काम करेंगे, ब्रैकेट में क्या है four divided by two, four को अगर टू से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा हमारा आंसर टू आएगा, ठीक है ना। टू टू ज़ा फोर होता है क्योंकि, फिर सिक्सटीन को टू से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा एट आएगा ऑब्वियसली। देखो टू से टू एट ज़ा सिक्सटीन है ना, तो इसी तरह से मतलब एट आएगा हमारा आंसर। तो यहाँ पे देख लेते हैं सेम होगा कि नहीं। ए का वैल्यू कितना था आप लोग देखो, ए का वैल्यू था सिक्सटीन डिवाइडेड बाई बी का वैल्यू था फोर, फिर डिवाइडेड बाई सी का वैल्यू था टू। सिक्सटीन को अगर हम लोग फोर से डिवाइड करें तो कितना आएगा sixteen divided by four, four four जा सिक्सटीन होता है, है ना। तो हमारा आंसर फोर आएगा यहाँ पे, डिवाइडेड बाई ये टू, अगर फोर को टू से डिवाइड करेंगे तो टू आएगा। देखो ये दोनों आंसर जो है ना इक्वल नहीं है, एक में आंसर टू एट आ रहा है और एक में टू आ रहा है। तो इसका मतलब क्या है, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी जो है ना वो डिवीजन में काम नहीं करता है। Integers are not associative under division. तो यहाँ तक हमने क्या सीखा कि कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी और एसोसिएटिव प्रॉपर्टी जो है ना ये दोनों ही सेम है। कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी और एसोसिएटिव प्रॉपर्टी दोनों ही एडिशन और मल्टीप्लिकेशन में काम करता है और सब्ट्रैक्शन और डिवीजन में नहीं करता है। इस तरह से आप लोग लर्न याद रखना। और Closure प्रॉपर्टी जो है वो एडिशन, मल्टीप्लिकेशन और सब्ट्रैक्शन तीनों में काम करता है, डिवीजन में नहीं करता है। और लास्ट में हम लोग अब सीखते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। इसमें दो ही होते हैं और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इजी भी है, ठीक है। देखो जैसे कि सबसे पहले division, distributive property of addition over of multiplication over addition. Multiplication ना इसमें दोनों में ही रहेगा। डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी में मल्टीप्लिकेशन का साइन दो, दो होते हैं, दो तरफ, जैसे कि डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी दो तरह के होते हैं। पहला होता है distributive property of multiplication over addition और दूसरा होता है देखो distributive property of multiplication over subtraction, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी ओनली दो तरह के होते हैं, आप लोग लर्न कर लो। डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी जो है ओनली दो तरह के होते हैं, distributive property of multiplication over addition, बस डिफरेंस है एडिशन का और सब्ट्रैक्शन का, और एक होता है दूसरा सब्ट्रैक्शन। एग्जाम्पल से समझते हैं, जैसे कि देखो बच्चों इसमें भी तीन ही नंबर्स होंगे। जैसे कि देखो over addition over of multiplication over addition, जैसे कि सपोज ए कोई नंबर है, ए हम लोग कोई नंबर ले लेते हैं, जैसे कि ए मान लो कि ए जो है ना हमारा सपोज ट्वेंटी है और बी हमने सपोज ले लिया फाइव और सपोज सॉरी बी ले लिया हमने फाइव और सपोज सी ले लिया हमने थ्री। ये इसको जस्टिफाई करता है कि नहीं?
ओवर एडिशन का मतलब ऐसा होता है, मतलब A into B plus C, ठीक है, ब्रैकेट में रहेगा बी प्लस सी। यहाँ पे मल्टीप्लाई है ना, हमारे यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन ओवर क्या, क्या ओवर एडिशन, मतलब बी प्लस सी जो है ना वो एडिशन पे रहेगा। तो इसमें हम लोग इस नंबर्स को पुट करते हैं, ठीक है, इस फॉर्मूला में इस नंबर्स को पुट करते हैं। पहले लिख लेते हैं फॉर्मूला फिर से, बी प्लस सी है ना। ए का वैल्यू कितना है बच्चों, ट्वेंटी है, यहाँ पर ट्वेंटी लिखेंगे, इंटू ब्रैकेट डालेंगे, बी कितना है फाइव है, प्लस सी कितना है थ्री है, है ना। इसको सॉल्व करते हैं, ट्वेंटी पहले ब्रैकेट का काम करेंगे, ब्रैकेट को सॉल्व करने से फाइव प्लस थ्री कितना होगा एट, यहाँ पे एट लिखा, ट्वेंटी एट जा कितना होगा एट टू जा सिक्सटीन और ये जीरो वन सिक्सटी। और इसका मतलब क्या होता है देखो, इसको हम लोग मतलब ऐसे भी लिख सकते हैं, बता रहे कि ए जो है ना वो बी के साथ एक बार मल्टीप्लाई है और ए जो है एक बार सी के साथ भी मल्टीप्लाई है, मगर इन दोनों के बीच में मतलब प्लस का साइन बैठेगा, क्योंकि यहाँ प्लस था इसलिए यहाँ प्लस होगा। ये एक बार इसके साथ इंटू है और ये एक बार इसके साथ इंटू है, ठीक है, और साइन इसके हिसाब से बीच में बैठेगा। तो हम लोग इसको कैसे लिख सकते हैं, ए इंटू बी, फिर ए इंटू बी, फिर प्लस, फिर ए इंटू सी। तो यहाँ पे हम लोग अपना नंबर्स पुट करते हैं। सपोज एक ए हमने कितना लिया था, देखो इसको भी हम लोग चेक करते हैं हमारा सही आंसर आ रहा है कि नहीं, इसमें हम लोग पुट करके देख लेते हैं। ए हमने कितना लिया था, देखो ऊपर में ए हमने ट्वेंटी था, फिर इंटू बी हमने कितना लिया था फाइव, प्लस ए हमारा ट्वेंटी था, इंटू सी हमने लिया था थ्री। ट्वेंटी फाइव से कितना होगा, फाइव टू जा टेन और ये जीरो हंड्रेड होगा, और सॉरी यहाँ तो नंबर लिखा ही नहीं, थ्री। ट्वेंटी थ्री जा कितना होगा सिक्सटी, तो हंड्रेड और सिक्सटी प्लस करेंगे तो वन सिक्सटी। ये देखो ये आंसर और ये आंसर दोनों सेम आ रहा है ना, इस वैल्यू में भी पुट किया तो हमारा ये आंसर आया और इस वैल्यू में पुट किया तो ये आंसर आया। इसका मतलब हम लोग इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। तो इसी को कहते हैं distributive property of multiplication over addition, ठीक है। आप लोग इन सबको अच्छे से अपने कॉपी में नोट डाउन कर ले सकते हो, आप लोग कभी भी नहीं भूलोगे। और ये आप लोग को आगे के क्लास में भी चाहिए ही होंगे, क्लास एट में भी चाहिए होगा, इसलिए वीडियो को बार बार देखो और अपने कॉपी में नोट डाउन कर लो। आप लोग, मैं श्योर कह सकती हूँ आप लोग इस चीज़ को कभी नहीं भूलोगे और आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। फिर देखो लास्ट, ये देखो distributive property of multiplication over अब सब्ट्रैक्शन करेंगे, ठीक है। सेम चीज़ था यहाँ पे भी, हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं माइनस वाला ना, सपोज हम लोग कोई ऐसा नंबर लेते हो माइनस हो जाए, ए का वैल्यू सपोज हमने ट्वेंटी ही लिया यहाँ पे ऊपर वाले की तरह, और सपोज यहाँ पे सब, यहाँ पे लिख देती हूँ सपोज आप लोग को समझ में आए, ए का वैल्यू सपोज ट्वेंटी है, बी का वैल्यू मैं ले रही हूँ फाइव और सी का वैल्यू ले रही हूँ टू, ठीक है। तो फिर ए का वैल्यू मान लो ट्वेंटी लिया, फिर बी ब्रैकेट में डालेंगे फाइव माइनस सी का वैल्यू कितना था टू।
Distribution property of multiplication over addition में देखो, ए हमने लिया था ट्वेंटी, बी लिया है हमने फाइव और सी लिया है हमने टू। फाइव माइनस टू मतलब A into B minus C bracket में रहेगा। क्या ये बराबर होगा, ए एक बार बी के साथ इंटू किया माइनस ए एक बार सी के साथ इंटू किया, उसके बराबर होगा कि नहीं। सारा हम लोग वैल्यूज पुट कर देंगे, पहले ब्रैकेट का काम करेंगे। फाइव माइनस टू थ्री आया, थ्री टू जा सिक्स, ऐसे सिक्सटी आया। यहाँ पे देखो ए इंटू बी करेंगे तो हंड्रेड माइनस ट्वेंटी इंटू टू करेंगे तो फोर्टी, हंड्रेड में से फोर्टी आया सिक्सटी, तो दोनों ही इक्वल है। इसका मतलब distributive property of multiplication over addition इस तरह से ये मतलब इक्वल होता है, मतलब सही होता है। Multiplicative Identity और Additive Identity हम लोग दूसरे वीडियो में देखेंगे। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो, ठीक है। Thank you for watching.